Hello students, I am Naveen, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class ninth chapter number system के एक topic exponent of real number से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि मैंने आर डी शर्मा से लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में दिया है if a equal to x y की power p minus one, b equal to x y की power q minus one and c equal to x y की पावर आर माइनस वन, तो हमें यहाँ पर ये प्रूव करना है कि ये वन के इक्वल है। तो देखिए इस सम को करने के लिए हम लॉज ऑफ एक्सपोनेंट का यूज़ करेंगे। उसके अकॉर्डिंग अगर x की पावर m हो और ब्रैकेट के बाहर n हो तो इस केस में हम पावर्स को मल्टीप्लाई कराते हैं, यानी कि m को n से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आ जाएगा एम एन। तो इस लॉ का यूज़ करेंगे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो देखिए सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पर है a की पावर q माइनस आर। अब यहाँ पर देखिए a, a यहाँ पर अगर हम देखें तो a बराबर है xy की पावर p माइनस वन के। तो पहले हम इसको लिख लेते हैं कि xy की पावर p माइनस वन और बाहर हमें यहाँ दिया हुआ है q माइनस आर, तो हम यहाँ पर लिखेंगे q माइनस आर ब्रैकेट के बाहर। अब देखिए अगर a b ब्रैकेट के बाहर अगर m है तो इसका मतलब a के लिए भी वो m होगा, a की पावर भी m होगी और यहाँ पर b की पावर भी m होगी, क्योंकि इनकी पावर वन होती है तो m को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर m बनेगा पावर में, और इसी तरह से m को इस b की पावर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो b की पावर m बनेगा। तो इसका यूज़ हम करेंगे। तो यहाँ पर जो q माइनस आर है पावर में वो x के साथ भी रहेगा, हम यहाँ लिखेंगे q माइनस आर, और उसी तरह से ये y के साथ भी रहेगा, मल्टीप्लिकेशन की फॉर्म में रहेगा ये इस तरह से। देखिए देखिए यहाँ पर हम x की पावर q माइनस आर तो ऐसे लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें इनका प्रोडक्ट निकालना होगा, तब हम y की पावर लिखेंगे इसको। तो प्रोडक्ट कैसे निकालेंगे, देखिए मैं इसको रफली सॉल्व करके दिखाता हूँ आपको। देखिए जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है p minus one q minus r, तो हम यहाँ पर p की मल्टीप्लाई q माइनस आर से करेंगे, फिर माइनस वन की मल्टीप्लाई q माइनस आर से करेंगे। तो p की q से मल्टीप्लाई करेंगे तो पी क्यू, p की r से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर प्लस माइनस माइनस, यहाँ पर पी आर। उसी तरह से माइनस वन की q से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस क्यू, माइनस वन की माइनस आर से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस आर। तो इस तरह से हम इसको लिख पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे कि ये बन जाता है हमारा P Q minus P R minus Q plus R. जैसे हमने इसको सॉल्व किया है इसी तरह से हम b की पावर आर माइनस पी को भी सॉल्व करेंगे। तो मैं यहाँ पर इसको लिख लेता हूँ कि अब हमें सॉल्व करना है b की पावर आर माइनस पी को। यहाँ पर हमें b की वैल्यू दी हुई थी एक्स वाई इसकी पावर q माइनस वन, तो इसके बाहर हम ये लिखेंगे आर माइनस पी, ठीक है। अब यहाँ पर आर माइनस पी एक्स के लिए भी होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे x की पावर आर माइनस पी और साथ में हम लिखेंगे y की पावर q minus one और r minus P. तो यहाँ पर हम इसका प्रोडक्ट करके लिखेंगे अगली लाइन में। तो x की पावर यहाँ r minus P अभी एज इट इज़ है और यहाँ पर इसका प्रोडक्ट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम q की मल्टीप्लाई r minus P से करेंगे, फिर माइनस वन की मल्टीप्लाई r minus P से करेंगे। यहाँ पर हो जाता क्यू आर, ठीक है, q को p से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus Q P, minus one को r से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस are, और माइनस वन को माइनस पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस पी। तो इसको हम लिख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ हम लिखेंगे कि y की power Q R minus Q P minus R plus P. इसी तरह से हम c की पावर p minus Q को सॉल्व करेंगे, जो अगला नंबर था हमारा c की पावर p minus Q। तो यहाँ पर हम c की वैल्यू लिख लेते हैं। तो c की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी हुई है एक्स वाई इसकी पावर r minus one. तो यहाँ पर हम बाहर लिखेंगे p minus Q bracket के, ठीक है। अब ये p minus Q x के लिए भी होगा, तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि x की पावर p minus Q और y के लिए भी होगा। अब देखिए इन दोनों का प्रोडक्ट निकाल लेते हैं यहाँ पर। तो मैंने यहाँ पे इसे लिख लिया है। तो r को हम मल्टीप्लाई करेंगे p minus Q से, फिर माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे p minus Q से। तो r को p से मल्टीप्लाई करेंगे तो आर पी, r को q से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस क्यू आर, तो माइनस वन को p से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस पी, माइनस वन को q से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस क्यू। तो इसको हम यहाँ लिख लेते हैं। तो अगले स्टेप में मैं इसे लिख लेता हूँ x की power p minus Q multiply y की पावर अब बन जाएगी R P minus R Q minus P और प्लस क्यू। अब आगे से हम सॉल्व करेंगे तो देखिए इसमें लॉज ऑफ एक्सपोनेंट लगेगा, वो मैं आपको बताता हूँ कि a की पावर m हो मल्टीप्लाई a की पावर n हो, तो इस केस में हम पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो a की पावर m प्लस एन, इस तरह से हम लिख सकते हैं इसको। तो अब देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर जो हमें दिया था हमें प्रूव करना है वन के इक्वल। तो हम जो है अब इसको लिखेंगे और फिर जो इसकी वैल्यूज़ हमने निकाली है, जैसे कि मैंने a की पावर q minus are की वैल्यू ये निकाली है तो इसको मैं रखूँगा, ठीक है। उसी तरह से सबकी वैल्यूज़ रखी जाएंगी और उन्हें सॉल्व किया जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको लिख लेता हूँ कि मुझे यहाँ पर सॉल्व करना है अब a की पावर q minus are को मल्टीप्लाई b की पावर r minus P को मल्टीप्लाई c की पावर p minus Q को। तो a की पावर q minus are जो है वो हमारा यहाँ आया था x की power q minus r multiply y की power p q minus p r minus q plus R. उसके बाद अब बी की बात करें अगर हम, तो बी के लिए आया था x की पावर r minus P और y के लिए आया था q r minus q p minus r plus p. अब अगर हम यहाँ इसकी बात करें c की पावर p minus Q की, तो इसका आंसर ये आया था, तो ये लिख लेते हैं, यहाँ आया था x की power p minus q multiply y की power r p minus r q minus p plus q. अब देखिए यहाँ पर x की जो वैल्यूज़ हैं इनको साथ साथ लिख लेंगे हम, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि x की power q minus r, x की power r minus p multiply x की पावर p minus q। उसी तरह से यहाँ पर हम y की पावर भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे y की power p q minus p r minus q plus r multiply y की पावर, अब इधर से लिखेंगे q r minus q p minus r plus p, और इधर से y की power r p minus r q minus p plus q. देखिए इस लॉ के अकॉर्डिंग, ठीक है, बेस सेम होते हैं तो पावर्स को ऐड करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम यहाँ इसकी बात करें तो ये बेस सेम है तो हम इन पावर्स को ऐड करेंगे। उसी तरह से y यहाँ पर बेस सेम है, इसकी पावर्स को हम ऐड करेंगे। तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। अब बेस को हम एक बार लिखेंगे और यहाँ पावर्स को ऐड कराएंगे, तो यहाँ पर q minus r plus r minus p plus p minus q, और इधर हम लिखेंगे y। अब यहाँ पर इसकी पावर्स को भी ऐड कराएंगे, तो यहाँ लिखेंगे पी क्यू, ये वाली लाइन उतार रहा हूँ मैं, minus P R minus Q plus R plus Q R minus Q P minus R plus P plus R P minus R Q minus P plus Q. देखिए यहाँ पर Q plus का और Q minus का ये आपस में कैंसिल हो जाएगा, माइनस का R plus का R ये कैंसिल हो जाएगा, माइनस का P और प्लस का P ये आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ सब ये कैंसिल हो गए, तो इसलिए यहाँ पर बचा x की पावर जीरो, मल्टीप्लाई का साइन। देखिए पी क्यू यहाँ प्लस का है तो यहाँ पर minus Q P, Q P P Q एक ही बात होती है, तो ये आपस में कैंसिल। अब यहाँ पर माइनस पी आर है, प्लस आर पी यहाँ पर है, ठीक है, आर पी या पी आर एक ही बात होती है, तो ये प्लस का और ये माइनस का आपस में कैंसिल। अब ये माइनस का क्यू यहाँ पर मिलेगा, ये हम इससे काटेंगे प्लस के क्यू से। उसके बाद यहाँ पर है प्लस are, तो ये रहा इसका माइनस are, और यहाँ प्लस क्यू आर, ठीक है, और आर क्यू माइनस का ये क्यू आर एक ही बात होती है, तो ये आपस में इससे कट जाएगा। तो यहाँ पर भी सब आपस में कैंसिल हो गए हैं, तो यहाँ पर y की पावर बचती है जीरो। ठीक है, जैसा कि हम जानते हैं कि अगर x की पावर जीरो होती है तो उसका मतलब वन होता है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट के अकॉर्डिंग। तो इसीलिए हम यहाँ ये कह सकते हैं कि यहाँ पर x की पावर जीरो है तो इसका मतलब वन, मल्टीप्लाई y की पावर जीरो है तो इसका मतलब भी वन, तो वन को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है यहाँ पर वन। यही हमें प्रूव करना था।
तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास नाइन्थ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।